आज संविधान दिवस है। संविधान सभा ने उन्नीस सौ उनचास में आज ही के दिन संविधान को औपचारिक रूप से स्वीकार किया था, जो 26 जनवरी 1950 से लागू हो गया। संविधान स्वीकार किए जाने की याद में आज का दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज सर्वोच्च न्यायालय में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किया। इस कार्यक्रम में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और अन्य न्यायाधीश भी उपस्थित थे। इस मौके पर राष्ट्रपति ने कहा कि न्यायिक सेवा में अपना करियर बनाने वाले प्रतिभाशाली युवाओं के लिए विशेष कदम उठाने की आवश्यकता है।
कोई तो आईएएस आईपीएस कहते हैं, कोई कहते हैं नहीं हम जुडिशियरी में जाना चाहते हैं। तो ऐसे कुछ किया जाए वो बच्चे आसानी से यहाँ आ पाए। मुझे लगता है यंग है, टैलेंटेड है, एनर्जेटिक है, देश के लिए समर्पित है, ऐसे कुछ किया जाए। और इस मुझे पता नहीं नियम में क्या लिखा है, आप सब यहाँ मौजूद है। ऐसे कुछ किया जाए कि वो बच्चे चुन के यहाँ आ सके। आईएएस के लिए कुछ प्रोविज़न है, आईपीएस के प्रोविज़न है, स्टेट में भी बहुत सारे प्रोविज़न है। वो बच्चे अपना कोई यूपीएससी कोई क्या दे करके वहाँ चले जाते हैं। यहाँ कुछ ऐसे किया जाए, मुझे पता नहीं, इन फ्यूचर आप लोगों को मैं छोड़ती हूँ।
कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि किसी भी नागरिक को कोर्ट में आने से डरने की जरूरत नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय के दरवाजे हमेशा उनके लिए खुले हैं। वहीं केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा कि देश की प्रगति और विकास में हमारे संविधान ने अहम भूमिका निभाई है। उन्होंने कहा कि बेहतर संविधान की वजह से भारत विपरीत परिस्थितियों में भी मजबूती से खड़ा रहा।
संसार के देश भी हमारा लोहा मान रहे हैं और हम बहुत सी विपरीत परिस्थितियों से भी निकले। कई ऐसी परिस्थितियाँ आई जब लगा क्या डगमगा जाएँगे, लेकिन हम नहीं डगमगाए। उसका एक ही बड़ा कारण है, वो है भारतीय संविधान।
इस बीच तिहत्तरवें संविधान दिवस के अवसर पर संसदीय कार्य मंत्रालय ने सभी नागरिकों से संविधान प्रश्नोत्तरी और संविधान की प्रस्तावना के ऑनलाइन पाठन कार्यक्रम में भाग लेने का अनुरोध किया है।